पहला क्वेश्चन है, ज्ञ वर्ण, ज्ञ वर्ण किन दो वर्णों के संयोग से बना है? ज्ञ वर्ण किन दो वर्णों के संयोग से बना है? कहने के मतलब क्या है, ज्ञ एक संयुक्त व्यंजन होता है और संयुक्त व्यंजन ज्ञ जो होता है वो किससे बनता है? तो बात करें ज्ञ, पहला ऑप्शन दिया है ज और य, अगला ज और य, सी दिया है ज और ध, डी दिया है ज और न्य। तो आपको बताना है कि ज्ञ जो बनता है, ज्ञ वर्ण किन दो वर्णों के संयोग से बनता है। तो साथियों आप सभी को जय हिंद। अगर आप ssc gd exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस कंप्लीट वीडियो को देखें। अगर आपकी तैयारी बेस्ट है तो आप सभी प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयत्न कीजिए, ठीक है। और दूसरी बात, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। बढ़ते हैं, अब देखिए आते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो अगर हम ज्ञ लिखें, ज्ञ, तो ज्ञ को अगर लिख दिए हैं तो ज्ञ बनता कैसे है? तो ज्ञ में एक आता है ज्ञ, एक बार बोल के देखिएगा ज्ञ, ओके। तो ज के साथ क्या आएगा? तो बोलेंगे य, तो ज और य आता है। तो ऑप्शन बी में, ऑप्शन नंबर बी में हमारा ज और य दिया है, तो ऑप्शन बी हमारा राइट होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन पूछा है, निम्न में से कौन सी ध्वनि घोष है? तो देखिए घोष एक ही ध्वनि नहीं होता, जितने भी स्वर होती हैं वो सभी घोष होते हैं, जितने भी स्वर होते हैं वो समस्त ध्वनियां घोष होती हैं, ठीक। उसके बाद प्रत्येक वर्ग का, प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा क्या होता है? तो प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण सघोष होता है। कैसे? अगर क वर्ग की बात करें तो क, ख, ग, घ, फिर अगला अंग, तो ये ग, घ, अंग क्या है? तो सघोष है, ठीक है, समझ में आ गया। तो घोष क्या है? पूरे स्वर घोष सघोषे होते हैं और ग, घ, अंग सघोष है और क, ख अघोष है। आगे बढ़ा जाए अगला, अगला है निम्न में से किसी मानक हिंदी वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया है, मतलब उसको हमारे वर्णमाला में रखा ही नहीं गया है। पहला ऑप्शन है री, अगला क्री, अगला श्री और अगला अंग। ड है, अंग नहीं ड है ये। तो अगर बात करें श्री, तो यहाँ पे अगर श्री की बात करें, श्री को वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया है, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन होगा, अगला क्वेश्चन होगा अशुद्ध वर्तनी का चयन करिए। अशुद्ध वर्तनी जब भी आ जाता है तो बोलता है कि अशुद्ध का चयन करिए, तो इसका मतलब क्या है?
तीन तो शुद्ध होगा, बाकी एक अशुद्ध होगा। समझ में आ रहा है? तीन शुद्ध होगा और एक अशुद्ध होगा। तो यहाँ पे क्या लिखा है? निरापराध, निरापराध, अशुद्ध वर्तनी ही चूज करना है। देखिए उज्जवल एकदम राइट है, इसीलिए इस क्वेश्चन के हिसाब से ये आंसर नहीं हो सकता। भास्कर, भास्कर भी एकदम राइट है, पुष्पांजलि भी राइट है। निरपराध लिखा जाता है, निरा अपराध नहीं होता, निरपराध, निरपराध, निरपराध लिखा जाता है, ठीक है, निरपराध लिखा जाता है। तो आंसर कौन सा होगा? Option number A. आगे बढ़ा जाए अगले क्वेश्चन पे। अगला अशुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। अशुद्ध वर्तनी ही पूछा है, मतलब अशुद्ध अगर पूछ दिया तो बाकी तीन सही होगा, एक ही गलत होगा। तो यहाँ पे अगर बात करें दैहिक, दैहिक एकदम सही है, इसीलिए ये आंसर हमारा नहीं होगा। आप बोलेंगे क्यों, अशुद्ध पूछा है ना, तो अशुद्ध मतलब गलत वाला हमारा आंसर होगा। नौकरी, तो नौकरी हमारा सही है, नौकरी लिखा जाता है, नौकरी ना नौकरी, क्या लिखा जाता है? नौकरी लिखा जाता है। तो ऑप्शन बी हमारा क्वेश्चन के हिसाब से सही होगा, ठीक। प्रौढ़ भी एकदम सही है, इसलिए आंसर हमारा नहीं होगा। पौरुष भी सही है, इसलिए हमारा आंसर ये नहीं होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके सामने होगा। बोला है शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, ठीक है। अब की बार शुद्ध यानी तीन गलत होगा, एक ही कोई सही होगा शुद्ध में। अगला दिया प्रतिदर्श, रचयिता, दृष्टा, आहार। तो यहाँ पे शुद्ध पूछा है, तो शुद्ध की बात करें तो शुद्ध होगा कौन? तो शुद्ध होगा प्रतिदर्श। प्रतिदर्श जो लिखा है एकदम सही है। प्रतिदर्श अगर लिखा है जो, ये प्रतिदर्श क्या है? एकदम सही है प्रतिदर्श, ठीक है। रचयिता होता है, रचयि, रचयिता ना होता है, रचयिता, ठीक है। दृष्टा, दृष्टा नहीं दृष्टा होता है, ये भी नहीं होगा। आहार नहीं आहार होता है, ठीक है। ऑप्शन ए हमारा राइट होगा, शुद्ध वर्तनी होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन होगा शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, शुद्ध वर्तनी खोजना है। तो देखिए शुद्ध में क्या उन्नयन दिया है, उन्नयन दिया है, उन्नयन दिया है, उन्नयन दिया है। सही कौन होगा? तो सही की बात करें, सही लिखा जाता है उ न य न, उन्नयन लिखा जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट होगा, उन्नयन लिखा जाता है, ठीक। आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला, निम्न में से पार्श्विक ध्वनि है। पार्श्विक ध्वनि यहाँ पे होता क्या है? पार्श्विक ध्वनि वह ध्वनि होता है जिनको उच्चारण करने पर जो फेफड़ा से निकली हुई हवा जीभ के पिछले भाग से निकल जाती है, पार्श्व से निकलती है, उसी को पार्श्विक ध्वनि कहते हैं। तो र, र एक लुंठित वर्ण है। लुंठित मतलब र जब बोलते हैं तो जीभ हमारा घूम जाता है, लुंठित हो जाता है, ठीक है। वह दंतोष्ठ ये भी नहीं होगा, ख भी नहीं होगा, तो हुआ कौन? ल। यानी ल क्या है? ल एक पार्श्विक वर्ण होता है, ठीक है। कौन सा आंसर होगा? तो आप बोलेंगे ल, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट होगा। ल क्या है? पार्श्विक ध्वनि है। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, ए ए का उच्चारण स्थान है।
ए ऐ का उच्चारण स्थान है। देखिए ए और ऐ की बात करें तो ए एक बार बोल के देखिएगा, ए ऐ ए ऐ, तो एक तो कंठ से भी इसका उच्चारण होगा और इसके साथ साथ तालु भी इसका प्रयोग होगा, इसमें तालु का भी प्रयोग होगा। तो क्या बोला जाएगा? कंठ तालव्य। ए और ऐ का उच्चारण क्या होगा? तो आप बोलेंगे कंठ तालव्य उच्चारण इसका होने वाला है। ठीक है, नासिक्य तो होगा नहीं। नासिक्य से जितने भी पंचमा अक्षर होते हैं, पंचमा अक्षर अंग, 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 य, ड़, न, म, ये होते हैं। मूर्धन्य से री, ट वर्ग के जितने होते हैं। ओष्ठ की बात करें प, फ, ब, भ, म, ये होते हैं ओष्ठ से। ठीक है, तो ये क्या होगा? कंठ तालव्य। ए और ऐ का उच्चारण क्या होगा? कंठ तालव्य होगा। आशा करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए क के नीचे नुक्ता लगा है, क के नीचे क्या लगा है? नुक्ता। ग के नीचे नुक्ता, ज के नीचे नुक्ता। नुक्ता का मतलब देखिए क लिख दिया क और नीचे बिंदी लगा देंगे तो नुक्ता बोलते हैं इसको। ठीक, ज फ ध्वनियां किसकी है? ये हिंदी की ध्वनि नहीं है, हिंदी की ध्वनि नहीं है, तो क्या संस्कृत की है? ऑप्शन तो दिया है संस्कृत, संस्कृत की है क्या? अरबी फारसी की है क्या? अंग्रेजी की है क्या? दक्षिण भाषाओं की है क्या? तो नहीं, ये जो ध्वनि है ये ध्वनि किसकी है? तो आप बोलेंगे अरबी और फारसी की ध्वनि होती है। अरबी और फारसी की ध्वनि कौन होती है? जो नुक्ता लगा है नीचे, अरबी और फारसी। फारसी की ध्वनि कौन होती है? तो आप बोलेंगे अरबी फारसी का ध्वनि होता है क ग ज फ, जिसके नीचे नुक्ता लगा है। ठीक है, आशा करते हैं आपको एकदम क्लियर हुआ होगा। और साथियों ये हम लोग का सीरीज चल रहा है, सीरीज नंबर नाइन है, सीरीज नंबर एट या नाइन होगा। आप यहाँ तक अगर पहुंचे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक playlist बनाया गया है, आप सभी वीडियो को देख सकते हैं, जितना भी वीडियो इसमें है देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की।